हिंदी आचार्य में स्वागत है जी आपका। बच्चों, हिंदी वर्णमाला में जो क से लेकर ह तक के जो वर्ण है, इन्हें कहा जाता है व्यंजन वर्ण और अ, आ, इ, ई, उ ऊ, ए, आई, ओ, औ और री। ये जो ग्यारह वर्ण हैं, इन्हें स्वर कहा जाता है बच्चों। तो बच्चों, जो स्वर अक्षर होते हैं, उन्हें अक्षर की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है और उनका मात्राओं की तरह भी इस्तेमाल होता है बच्चों। दोनों तरह से उनका इस्तेमाल होता है। व्यंजनों की मात्राएँ नहीं होती बच्चों, स्वरों की मात्राएँ ही होती हैं। स्वरों को या तो हम वर्ण की तरह या अक्षर की तरह भी लिख सकते हैं, जिसे कहा जाता है उनका मूल रूप, और स्वरों को हम उनकी मात्राओं के तौर पर भी प्रयोग करते हैं। तो आइए एक एक करके सभी मात्राओं को समझते हैं। बच्चों, इस वीडियो में हम अस्वर के मूल रूप को और अस्वर की मात्रा, इन दोनों के बारे में जानेंगे। तो पहले पढ़ लेते हैं अस्वर के मूल रूप के बारे में। बच्चों, जो स्वर वर्ण होता है, जैसा कि अभी हमने पीछे पढ़ा कि जो स्वर वर्ण होता है उसे हम वर्ण की तरह या अक्षर की तरह भी इस्तेमाल करते हैं और उसकी मात्रा की तरह भी इस्तेमाल उसका किया जाता है। तो बच्चों, पहले हम उसे अक्षर में किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, शब्द में उस वर्ण को एक अक्षर के तौर पर कैसे लिखा जाता है, वह हम पहले पढ़ेंगे। इसे ही उस स्वर का मूल रूप कहा जाता है बच्चों। तो चलो अस्वर का मूल रूप, इसके उदाहरण देखते हैं। पहला है अब, फिर अगर, फिर अमन, फिर अजगर, फिर अरहर, फिर अक्षर, फिर अंजन यानी कि काजल। बच्चों, अब हम अस्वर की मात्रा के बारे में बात करेंगे। सबसे इंटरेस्टिंग चीज इसमें यह है कि बच्चों, अस्वर की तो कोई मात्रा ही नहीं होती। मात्रा नहीं होती, इसका क्या मतलब? मात्रा नहीं होती बच्चों, इसका मतलब यह है कि अस्वर किसी भी शब्द में अगर कोई मात्रा नहीं लगी हुई ना, तो इसका मतलब है कि जो अस्वर है वह लगा हुआ है। ऐसा कैसे? ऐसा इसलिए बच्चों क्योंकि जब हम कोई भी व्यंजन बोलते हैं, जैसे कि उदाहरण के तौर पर हमने क व्यंजन बोला, ठीक है, तो क व्यंजन बोलते समय हम क के साथ में अ की ध्वनि जोड़कर ही तो बोल रहे हैं। क्या आप ऐसा बोल सकते हो क? क्या क को अ से निकालकर बिना अ के क्या आप क बोल पाओगे? बिल्कुल नहीं बोल पाओगे। यानी कि क को अ की मात्रा तो लगी ही हुई है। इसका मतलब हम कोई भी व्यंजन वर्ण बिना अ की मात्रा के तो बोल ही नहीं सकते। हाँ, अगर उस व्यंजन वर्ण को हमने कोई और मात्रा लगा दी, जैसे कि क को हमने ई की मात्रा लगा दी, तब इसका मतलब यह है बच्चों कि उसमें फिर अस्वर नहीं जुड़ा हुआ, उसमें फिर ईश्वर जुड़ा हुआ है। समझ गए बच्चों? तो अब हमें समझ में आ गया कि भाई अ जो स्वर होता है उसकी कोई मात्रा नहीं होती, लेकिन अ का जो स्वर है वह हर एक व्यंजन में जुड़ा ही हुआ है। इसीलिए माना जाता है कि भाई अ स्वर की तो कोई मात्रा ही नहीं। इसीलिए जिस भी शब्द में कोई भी मात्रा नहीं लगी हुई होगी तो हम समझकर चलते हैं कि भाई इसमें तो अ की मात्रा लगी हुई है। समझ गए? चलो आगे चलें। तो चलो बच्चों, अभी दो अक्षरों वाले छोटे शब्द हम पढ़ेंगे जिनमें अ की मात्रा जुड़ी हुई है साथ में, जैसे कि रथ, मन, कब, तब, हम, रस, हल, सम, बल, जड़, दस, शत, वश। चलो अब तीन अक्षरों वाले अस्वर की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ें। कलम यानी कि पेन, नमक, चमक, मटर, शतक, हवन, पवन, सड़क, लगन, वचन, यमन, रमन, धन। चलो अब और बड़े शब्द करते हैं। बचपन बचपन, अदरक अदरक, सहमत सहमत, चमचम चमचम। बच्चों बहुत ही स्वाद मिठाई होती है चमचम। धड़कन धड़कन, नगर नगर, शहर शहर।